हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो मैं डॉक्टर Anuj goswami आपका अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, बहुत सारे पेशेंट्स कंप्लेन करते हैं कि सर मेरे को मलद्वार से लगातार चिपचिपा पानी सा निकलता रहता है, या मेरे को कभी-कभी पीला सा पस टाइप का कुछ निकलता रहता है, लेकिन सर मेरे को दर्द नहीं होता। और एक साल पहले या दो साल पहले मेरे को फिशर बना था, फिशर पहले दर्द बहुत होता था सर, लेकिन वो स्लोली स्लोली दर्द कम होने लगा, लेकिन अब की जो कंप्लेन है सर, वो जो चिपचिपा पानी आता है सर वो ठीक ही नहीं होता। मैंने खूब एंटीबायोटिक्स खाई, खूब दवाइयाँ ली, लेकिन वो बिल्कुल भी रिकवर नहीं होता। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि जो मलद्वार के फिशर होते हैं वो स्लोली स्लोली क्रोनिक फिशर के अंदर कन्वर्ट होके कभी-कभी fistula के अंदर भी कन्वर्ट हो जाते हैं। चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं अपनी वीडियो। तो फ्रेंड्स, होता क्या है कि पेशेंट को फिशर बना हार्ड स्टूल आने की वजह से, मतलब मलद्वार के अंदर अचानक कटके लगने को फिशर बोलते हैं। अब मोशन के अंदर कट लगा, अब वो कट किसी भी कारण से लग सकता है, भाई कोई एक्सीडेंटल इंजरी बनी या आपको मोशन बहुत ज़्यादा हार्ड आया, उसकी वजह से आपको कट लगा, तो आपको क्या होगा कि बहुत ज़्यादा जलन के साथ दर्द बनेगा और आपको मोशन करते समय बहुत ज़्यादा दिक्कत बनने लगेगी। अब ये शुरुआत तो हुई, आपने तुरंत के तुरंत ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दिया। अब ट्रीटमेंट के अंदर आपने सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट लिया, एंटीबायोटिक्स है, पेन किलर है, गुनगुने पानी की सिकाई है और ट्यूब्स वगैरह हैं, इस तरह की आपने लगाई, तो आप पाँच दिन के अंदर, सात दिन के अंदर फर्स्ट क्लास आप बिल्कुल ठीक हो गए। उसके बाद आपने ट्रीटमेंट कंप्लीटली बंद कर दिया। अब होता क्या है कि पेशेंट फिर अपनी दिनचर्या जो पहले वाली थी फिर उसको नॉर्मल रूप से जीने लगता है। उसके बाद फिर दोबारा हार्ड स्टूल हुआ, फिर दोबारा उसी जगह कट लगा, वो फिशर फिर दोबारा रिपीट हुआ, फिर डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने फिर वही ट्रीटमेंट दिया, फिर ठीक हो गए। तो ऐसे करते करते पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा समय हो जाता है और पेशेंट ये कंप्लेन करने लगता है, सर मेरे को फिशर बार बार बनता रहता है। अब वो फिशर बना जैसे भी है, डॉक्टर की गलती से बना या आपकी गलती से बना, लेकिन जब फिशर पुराने हो जाते हैं, क्रोनिक हो जाते हैं, तो उस तरह के घाव के अंदर ब्लड सप्लाई और ऑक्सीजन सप्लाई खराब हो जाती है। जब रक्त का प्रवाह अच्छा नहीं होता तो एक्यूट फिशर धीरे धीरे क्रोनिक फिशर के अंदर चेंज हो जाते हैं। पेशेंट कंप्लेन करता है कि सर दर्द तो मेरे को नहीं होता, लेकिन सर कभी-कभी मोशन के रास्ते से चिपचिपा सा पानी या पीला पीला सा पदार्थ सर मेरे को महसूस होता है कि कुछ निकलता है। तो इसका मतलब फ्रेंड्स, जो आपका मलद्वार का पुराना घाव था, जो आपको क्रोनिक फिशर था, वो fistula के अंदर कन्वर्ट हो चुका है। बहुत से पेशेंट्स की कंप्लेन होती है कि सर फिशर fistula के अंदर कन्वर्ट हो सकता है, तो बिल्कुल हो सकता है, वो आपके ट्रीटमेंट के अंदर डिले करने की वजह से होता है।
अगर आपको किसी भी तरह का फिशर, क्रोनिक फिशर कुछ भी पड़ा हुआ है तो आप तुरंत अपने प्रोक्टोलॉजिस्ट को एक बार कंसल्ट जरूर कर लें, अपने kshar Sutra विशेषज्ञ से एक बार राय जरूर ले लें कि सर मेरे को क्या करना है। क्रोनिक फिशर जब fistula के अंदर कन्वर्ट होते हैं तो उसके अंदर टाइम ज़्यादा लगता है, पेशेंट को समय देना पड़ता है, स्लोली स्लोली रिकवरी होती है, लेकिन क्रोनिक फिशर का ट्रीटमेंट केवल और केवल एक महीने के अंदर फाइनल हो जाता है kshar Sutra से। तो अपने ट्रीटमेंट को अपने डॉक्टर को पहले पहचानो कि आपका डॉक्टर क्या वाकई में ही kshar Sutra विशेषज्ञ है, प्रोक्टोलॉजिस्ट है, और अपनी बीमारी को जल्दी डायग्नोस करा के उसका प्रॉपर रूप से ट्रीटमेंट जरूर लेना चाहिए, नहीं तो क्रोनिक फिशर भगंदर के अंदर बदल सकता है। तो मलद्वार के अंदर से अगर चिपचिपा पानी निकलता है तो हो सकता है आपको भगंदर पड़ा हुआ हो। ठीक है, तो अब फ्रेंड्स आज तो हमारे वीडियो में इतना ही है। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, किसी भी तरह की आपकी क्वेरी हो तो। जय हिंद, जय भारत।